दोस्तों, आज अपन बात करेंगे entertainment network ltd के बारे में। अगर बात करें कंपनी की स्टॉक प्राइस, कंपनी का स्टॉक 128 पर ट्रेड कर रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 1.61 प्रतिशत की गिरावट इसमें देखने को मिली है। पिछले एक साल की अगर बात करें तो कंपनी ने 37 प्रतिशत तक की गिरावट इस स्टॉक की प्राइस में आपको देखने को मिली है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की अगर बात करें तो कंपनी में 47.37 प्रतिशत की गिरावट मैक्सिमम चार्ट पैटर्न से आपको देखने को मिली है। कंपनी को लेकर अपडेट आई है, कंपनी की जो q4 है उसकी अर्निंग्स के जो नंबर आ गए हैं, उसी के साथ फाइनेंशियल ईयर 2023 के जो नंबर है वो भी आपको देखने को मिलेंगे। अगर बात करें नंबर्स की, क्वार्टर थ्री के अंदर कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू वन एक सौ इकतीस करोड़ का था, वो कम होगा एक सौ चौदह करोड़, बारह पॉइंट छः तीन प्रतिशत की कमी इसमें देखने को मिली है। Net profit six point three two crore था, वो नेगेटिव के अंदर two point seven four, one forty three प्रतिशत की कमी इसमें देखने को मिली है। Earning per share one point three three rupees था, वो घटकर minus zero point five seven हो गया। वन फोर्टी टू प्रतिशत की कमी अर्निंग पर शेयर में देखने को मिली है। अगर अपन बात करें पिछले साल के क्वार्टर फोर की जो टोटल इनकम थी वो 105 थी, वो बढ़कर 114 करोड़ हो गई। आठ पॉइंट पाँच एक प्रतिशत की वृद्धि इसमें देखने को मिली है। पिछले साल के क्वार्टर फोर के अंदर जो नेट प्रॉफिट था minus five point seven crore था, वो कम होकर minus two point seven four, यानी जो नेट प्रॉफिट पिछले साल के क्वार्टर फोर की तुलना में आपको यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया। अर्निंग पर शेयर की अगर बात करें तो minus one point two zero था, वो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन, यानी अर्निंग पर शेयर में भी यहाँ पर इंप्रूवमेंट आपको नजर आया है। अगर बात करें फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस, फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस के अंदर कंपनी की जो टोटल इनकम थी वो तीन सौ पैंतीस करोड़ थी, वो बढ़कर चार सौ बासठ करोड़ हो गई। Thirty seven point six three प्रतिशत का जंप इसमें देखने को मिला। नेट प्रॉफिट छत्तीस करोड़ से कम होकर दस करोड़ आपको देखने को मिल रहा है। अगर अपन बात करें earning per share minus seven point six zero rupees से कम होकर two point two one rupees आपको देखने को मिल रहा है। यानी अगर रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के रिजल्ट आपको यहाँ पर डाउनवर्ड ही देखने को मिले। यहाँ पर कंपनी का जो नेट प्रॉफिट आपको जो है नेगेटिव के अंदर देखने को मिला। हालांकि कंपनी ने नेगेटिव के अंदर आपको इंप्रूवमेंट किया, लेकिन फिलहाल भी आपका कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है नेगेटिव में। ये सबसे सबसे बड़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ कंपनी के लिए है। अगर आप इसमें निवेश करना चाहते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर जो है उससे ज़रूर सलाह लें, और उसी के साथ साथ कंपनी के फंडामेंटल बैलेंस शीट और कंपनी किस प्रकार से आने वाले दिनों में क्या यहाँ पर कंपनी को लेकर अपडेट मार्केट के अंदर चल रही है, वो उसका सबसे बड़ी चीज़ है, उनको लेकर आप इस स्टॉक में निवेश कर सकते हैं। I hope video आपको पसंद आएगा। कीप।